नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज के इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि linkedin me login kaise kare. दोस्तों अगर आपने linkedin का अकाउंट पहले से बना रखा है, ओल्ड अकाउंट है आपका, तो उसमें आप लोग login kaise kar सकते हैं दोस्तों, साइन इन kaise kar सकते हैं, ये हम इस वीडियो में जानेंगे। login करना और साइन इन करना एक ही बात होती है दोस्तों, ठीक है। वैसे हमें साइन इन ये ऑप्शन मिलता है linkedin में। अब देखो दोस्तों, आप लोग linkedin ओपन करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर एक पॉपअप देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर गूगल के थ्रू login करने के लिए बोला जाएगा। तो अगर आपने गूगल के थ्रू दोस्तों अपना अकाउंट क्रिएट किया है तो उस पॉपअप के थ्रू भी आप लोग दोस्तों login कर सकते हैं, या फिर उस पॉपअप को आप लोग कट कर देंगे दोस्तों तो फिर आप लोगों को यहाँ पर दिखाया जाएगा कि आप लोग यहाँ से भी गूगल के थ्रू login कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपने गूगल के थ्रू पहले से अपना अकाउंट बनाया है तो, अगर फेसबुक के थ्रू बनाया है दोस्तों तो यहाँ से आप कर सकते हैं कंटिन्यू विथ फेसबुक पे क्लिक करके दोस्तों। दोस्तों गूगल और फेसबुक के थ्रू साइन इन करना, login करना आसान है, लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब आपने ईमेल एड्रेस के थ्रू या फिर फ़ोन नंबर के थ्रू अकाउंट क्रिएट किया होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, क्योंकि वहाँ पर फिर आपको पासवर्ड डालने के लिए बोला जाता है। तो दोस्तों आपने ईमेल एड्रेस या फिर फ़ोन नंबर के थ्रू अकाउंट क्रिएट किया है तो आप लोग कैसे login करेंगे दोस्तों, कैसे साइन इन करेंगे, चलिए जान लेते हैं। ठीक है दोस्तों, गूगल या फिर फेसबुक के थ्रू login करना काफ़ी आसान है, क्लिक करके आप लोग कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए हम लोग दोस्तों क्या करेंगे, अभी साइन इन पे क्लिक करेंगे। ठीक है, साइन इन पे क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, अभी आप लोग यहाँ से भी login कर सकते हैं, गूगल के थ्रू, एप्पल के थ्रू भी कर सकते हैं और फेसबुक के थ्रू यहाँ से भी दोस्तों आप लोग login यानी कि साइन इन कर सकते हैं दोस्तों। अब उसके बाद दोस्तों नीचे हमें दिखाया जा रहा है ईमेल और फ़ोन। आपने अकाउंट बनाते टाइम ईमेल एड्रेस डाला था तो ईमेल एड्रेस डालिए, फ़ोन नंबर डाला था तो फ़ोन नंबर डालिए और नीचे पासवर्ड डालिए दोस्तों, और कंटिन्यू पे क्लिक करके हम लोग दोस्तों login यानी कि साइन इन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ मैंने अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड डाल दिया है। तो आप लोगों को भी दोस्तों यहाँ पर अपना ईमेल या फिर फ़ोन नंबर डालना है और नीचे पासवर्ड डाल करके दोस्तों आपको कंटिन्यू करना है। चलिए दोस्तों, फिर आप लोगों को कोड यहाँ पर डालने के लिए बोला जाएगा, वेरिफिकेशन कोड दोस्तों, जो कि आपके फ़ोन नंबर या फिर ईमेल एड्रेस पे आएगा। आपने ईमेल एड्रेस डाला है दोस्तों तो ईमेल एड्रेस पे आएगा, आपने फ़ोन नंबर डाला है अभी अभी तो फ़ोन नंबर पे कोड आएगा, तो वो कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। कोड एंटर करने के बाद में हमें सबमिट करना है। फिर दोस्तों हमें यहाँ पर दिखाया जाता है पुश नोटिफिकेशन। ठीक है दोस्तों, अलाउ पुश नोटिफिकेशन, तो आप लोग कंटिन्यू कर सकते हैं या फिर इसको स्किप कर सकते हैं। चलिए मैंने स्किप कर दिया दोस्तों। अब देखो मैं login हो चुका हूँ दोस्तों, आप लोग देख सकते हो नीचे यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, माई नेटवर्क पोस्ट वगैरह। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग login या फिर कीजिए साइन इन कर सकते हैं linkedin में। अब देखो दोस्तों, यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड में थोड़ा प्रॉब्लम आता है। होता क्या है दोस्तों कि जो कोड हमें मिलता है वेरिफिकेशन कोड, तो वो इनवैलिड दिखाता है। जैसे कि आप लोग देखिए, ये कोड मैं डाल रहा था तो इनवैलिड दिखा रहा था। ठीक है, मैंने दोस्तों दोबारा ट्राई किया, रिसेंड वगैरह किया दोस्तों, तो मुझे दूसरा कोड देखने को मिला। ठीक है दोस्तों, ये वाला दूसरा कोड मुझे देखने को मिला दोस्तों ईमेल में। तो मैंने ये कोड ट्राई किया दोस्तों, यानी कि दूसरा कोड ट्राई किया तो यहाँ पर मेरा दोस्तों साइन इन हो गया। तो थोड़ा यहाँ पर दिक्कत आती है दोस्तों, तो आप लोग ये देख लेना, ठीक है। दूसरा कोड आप लोग फाइंड करना ईमेल में, दूसरा कोड आप लोग डाल करके देखना हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों आप लोगों को पासवर्ड याद है तो आप लोग इस तरीके से login कर सकते हैं, लेकिन आपको पासवर्ड पता नहीं है दोस्तों तो आप लोग कैसे login करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को साइन इन पे क्लिक करना है, ठीक है, और उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। देखो आप लोग यहाँ पर गूगल या फिर फेसबुक या फिर एप्पल के थ्रू login कर रहे हैं तो फिर आपको पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन आप यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से login करना चाहते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, तो उसके लिए दोस्तों आपको पासवर्ड की ज़रूरत होगी। और आप अगर पासवर्ड भूल चुके हैं आपके पुराने अकाउंट का, ओल्ड अकाउंट का, ठीक है दोस्तों, तो आप लोग फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे और पासवर्ड दोस्तों यहाँ से आप लोग फॉरगॉट कर सकते हो, पासवर्ड रीसेट कर सकते हो दोस्तों। अब इससे आगे दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है, तो अभी मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ही करूँगा, ठीक है, कैमरा से मैं रिकॉर्ड नहीं करूँगा दोस्तों स्क्रीन को, अभी मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करूँगा। इससे पहले दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं हो रही थी तो इसलिए मैंने कैमरा की मदद से यहाँ पर दोस्तों रिकॉर्ड किया है वीडियो। चलिए अब आगे कंटिन्यू करते हैं वीडियो को। फिर यहाँ पर हम अपना ईमेल या फिर फ़ोन नंबर डालेंगे। और हाँ दोस्तों, जब आपने पहले ईमेल या फिर फ़ोन नंबर डाला है तो उसमें भी आपकी गलती हो सकती है कि भाई आपने पहले फ़ोन नंबर दिया होगा और आप लोग ईमेल एड्रेस डाल रहे हैं, या फिर ईमेल एड्रेस दिया होगा और फ़ोन नंबर डाल रहे हैं, तो थोड़ा चेंज करके देख लेना पहले ही दोस्तों। नहीं होता है, पासवर्ड में ही गड़बड़ी है तो फिर पासवर्ड को फॉरगॉट कर लेना। अभी यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर या फिर ईमेल एड्रेस डाल देना है। अब देखो यहाँ पर एक कैप्चा आ सकता है दोस्तों, जो कि आप लोगों को फिल करना होगा। मुझे लगता है डॉगी के कुछ उल्टे सीधे पिक्चर आते हैं और आपको सीधा पिक्चर चूज़ करना होता है, या फिर दूसरा कैप्चा आ सकता है आपके सामने, लेकिन मेरे सामने तो दो तीन बार यही कैप्चा आया था दोस्तों, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखो फिलहाल कैप्चा नहीं आ रहा है क्योंकि दो तीन बार मैंने कैप्चा सॉल्व कर दिया है, इस बार कैप्चा नहीं आया है दोस्तों। अभी देखो दोस्तों सीधा मुझे यहाँ पर ये कोड फिल करने के लिए बोल रहा है, ठीक है दोस्तों, वेरिफिकेशन कोड। अब देखो वेरिफिकेशन कोड कहाँ पर आएगा वो यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा। ईमेल एड्रेस मैंने डाला है दोस्तों मेरे केस में, तो ईमेल एड्रेस पे वेरिफिकेशन कोड आया है। आपने फ़ोन नंबर डाला होगा तो फ़ोन नंबर पे कोड आएगा दोस्तों। चलिए कोड मैंने डाल दिया है दोस्तों और हम सबमिट करेंगे। अब कोड फिल करके सबमिट करने के बाद दोस्तों यहाँ हमें अब अपना नया पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड बना लीजिए दोस्तों, यहाँ पर एक बार एंटर कर दीजिए। यहाँ एंटर करने के बाद में दोबारा यहाँ पर एंटर कर दीजिए। पासवर्ड आपको आठ कैरेक्टर का बनाना है दोस्तों, और इसमें ज़्यादा कोई कंडीशन नहीं है कि आपको लेटर मिस करना है या फिर कुछ ऐसा कुछ कंडीशन नहीं है दोस्तों, ठीक है। बस आठ कैरेक्टर का पासवर्ड बना लीजिए, दोनों जगह पर एंटर कर दीजिए और सबमिट पे क्लिक कीजिए। आपको पासवर्ड देखना है तो आप शो पर क्लिक करके पासवर्ड देख भी सकते हैं। तो चलिए फ़िलहाल हमने पासवर्ड डाल दिया है दोस्तों, दोनों जगह पर नया पासवर्ड क्रिएट कर लिया है। आपको इस तरीके से क्रिएट कर लेना है और सबमिट करना है। और जैसे दोस्तों आप लोग पासवर्ड फॉरगॉट कर लेते हैं, नया पासवर्ड बना लेते हैं, तो आपका यहाँ पर ऑटोमेटिकली login भी हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए यहाँ पर दिखा रहे हैं अलाउ पुश नोटिफिकेशन, तो आप लोग कर सकते हैं अलाउ। फिलहाल मैं स्किप फॉर नाउ पे क्लिक कर देता हूँ दोस्तों, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों अभी हम सीधा login हो गए हैं, यानी कि साइन इन हो गए हैं दोस्तों, ठीक है। अब आप लोग LinkedIn का इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब देखो दोस्तों, आपका फिर भी कोई सवाल है पर सुझाव हो तो कमेंट करके बता दीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको कोई हेल्प मिली है तो। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Thank you.